आँखें हमारी खूबसूरती का आईना होती हैं, क्योंकि इन्हीं आँखों से यानी कि अपनी खूबसूरत आँखों से हम पूरे जहाँ को देखते हैं और उसकी खूबसूरती को बयां भी करते हैं। अपनी आँखों से हम अपने इमोशंस को बैलेंस कर सकते हैं, साथ ही साथ हम अपने दुखों को, अपनी खुशियों को एक्सप्रेस कर पाते हैं। तो अगर कुदरत ने ये अनमोल तोहफा हमें दिया है तो हमारा भी ये फ़र्ज़ बनता है ना कि हम इसे संजो कर रखें, इसकी पूरी तरह से देखभाल करें। लेकिन कई बार अपने वर्किंग लाइफस्टाइल के चलते, अपने अनहेल्दी फूडिंग हैबिट्स के चलते या फिर किसी और रीजंस के चलते हम अपनी आईसाइट की पूरी तरह से देखभाल नहीं कर पाते, यानी कि अपनी आँखों को पूरी तरह से हम रिस्पेक्ट नहीं कर पाते, मैं तो यही कहूँगी। लेकिन बहुत ज़रूरी है ऐसा करना। तो अगर आपकी आँखों को भी ऐसा कुछ है कि यानी कि आपकी आँखें कमज़ोर हो रही हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है zero one two zero three double nine double one double one, या फिर आप हमें एस एम एस भी कर सकते हैं five six double zero six eight पर। अब कौन से ऐसे प्रेशर पॉइंट्स हैं जिनके जरिए आप अपनी आँखों की रोशनी को तेज रख सकते हैं, यानी कि अपनी आईसाइट को शार्प कर सकते हैं, बताएंगे हमें हमारे acupressure expert Ajay Mishra ji. Ajay ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
थैंक यू, नमस्कार दर्शकों।
सबसे पहले तो मैं आंखों के बारे में ये कहना चाहूंगी कि जो इतना प्यारा तोहफा है, क्योंकि लड़कियों की अगर बात की जाए या औरतों की बात की जाए तो आंखें अगर खूबसूरत होती हैं, अगर आंखों से उन्हें ठीक ढंग से दिखाई देता है, वीक नहीं होती हैं, तो वो बहुत खूबसूरत लगती हैं। तो सबसे पहले तो रीजंस के बारे में अगर बात करें तो कई बार अनहेल्दी फूडिंग हैबिट्स होती हैं लोगों की, या लाइफस्टाइल कुछ इस तरह का डेवलप होता जा रहा है कि अपनी आंखों का ठीक ढंग से देखभाल नहीं कर पाते हैं।
जी। हम्म हम्म।
तो क्या कर सकते हैं जिससे अपनी आंखों की देखभाल ठीक से की जा सके?
आँखों के लिए जिम्मेदार लिवर है, तो अगर हम अपने लिवर को स्वस्थ रखते हैं तो आपकी आंखें ठीक रहेंगी।
जी। हम्म। हम्म।
और जिनकी जन्म से आंखें गड़बड़ हैं तो आप समझ लीजिए कि उनका जन्म से लीवर गड़बड़ है।
जी। हम्म।
तो हरी सब्जियां खाना उसके लिए सबसे अच्छा होता है, हितकर है।
हम्म।
और आंखों को हल्के ठंडे पानी से धुला करें रोज़ सुबह शाम, तो आपकी आंखें स्वस्थ रहेंगी।
हम्म, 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 हम्म। ओके, मतलब ये है तो सिंपल सा तरीका है जिससे आंखों को स्वस्थ रखा जा सकता है।
हम्म।
कौन से प्रेशर पॉइंट्स है इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले सुधा से बात करते हैं। जी सुधा, बताइए।
जी नमस्ते मैम।
नमस्ते।
जी मेरी दो सवाल हैं। मेरी एक बेटी है, उसकी उम्र 21 बरस की है।
जी। जी।
उसे लगभग 10 बरस से थायराइड है और उसका T S H six point one three है।
जी। हम्म।
तो उसका वज़न भी काफ़ी बढ़ रहा है, बाल भी काफ़ी झड़ रहे हैं और नींद काफ़ी आती है और दोनों हाथों में ब्लैकिश ब्लैकिश स्किन टैनिंग जैसा हो गया है उसे।
जी। ओके, थायराइड है उन्हें?
तो मैम प्लीज़ ज़रा सा हमें इसका जवाब।
ओके, पिछले 10 सालों से है, तो क्या कर सकती हैं इसके लिए?
देखिए, जितने भी सिम्टम्स इन्होंने बताए हैं वो सारे हाइपोथायराइडिज्म के ही हैं, तो मेडिसिन तो ले ही रहे होंगे।
हम्म। जी।
साथ में आप जो पॉइंट्स मैं बताने जा रहा हूँ, अगर आप वो करते रहेंगे तो आप देखेंगे कि थायराइड भी नॉर्मल हो जाएगा और साथ में वज़न धीरे-धीरे उसी से कम होने लगता है।
हम्म। जी।
पहले लाइट ब्लू कलर ले लें और लेफ्ट थंब पे आपको लगाना है।
एक लाइट ब्लू कलर बाहर की तरफ। इसके बाद ग्रीन कलर ले लें, ग्रीन कलर से इधर लगा लें। तो इस तरफ लाइट ब्लू है, इधर ग्रीन है, और ऊपर दोनों कॉर्नर्स पे आपको ऑरेंज कलर लगाना है। यहाँ पर इस तरीके से ऑरेंज कलर जब आप लगा लेंगे, दो ऑरेंज, एक लाइट ब्लू और एक ग्रीन, ये आप लगा करके आप शुरू करेंगे और एक दो महीने के अंदर आप दोबारा जब चेक कराएंगे तो आप पाएंगे कि ये आपका जो टीएसएच का लेवल है वो धीरे धीरे कम हो रहा है और आप ठीक हो जाएंगे।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। ओके, अभी रिया हमसे बात करेंगे। जी रिया बताइए।
हेलो।
जी रिया, वेरी गुड आफ्टरनून, क्या सवाल है आपका?
गुड आफ्टरनून। ये मेरे दो क्वेश्चन है, एक मेरी बेटी के बेटी के लिए है।
हम्म।
मेरी बेटी की उम्र तेरह साल है और उसके फेस पर छोटे छोटे से दाने हो गए हैं और वो उसके दो साल से स्पेक्स लगाए हुए हैं, वो चाहती है मेरा स्पेक्स निकल जाए।
जी। हम्म।
और सेकंड क्वेश्चन मेरे लिए है, मैं थर्टी फाइव एज है और मेरे राइट साइड में हेडेक रहता है और मेरा ब्लड प्रेशर भी काफ़ी हाई रहता है, एकदम वन सिक्सटी हो जाता है, फिर एकदम वन थर्टी हो जाता है।
हम्म। जी। ओके।
तो मैं जानना चाहती हूँ कि क्या प्रेशर पॉइंट है।
ओके। 35 इयर्स के सबसे पहले इन्हीं का सवाल उठाते हैं। इनके राइट साइड ऑफ हेड में दर्द रहता है और साथ-साथ इनका ब्लड प्रेशर भी हाई रहता है, क्या कर सकती हैं?
देखिए, राइट साइड का हेडेक है अगर तो आप रेड कलर ले लें, और जिनको माइग्रेन भी है वो भी सेम ट्रीटमेंट करेंगे।
हम्म।
और राइट इंडेक्स फिंगर पे आप यहाँ पर रेड डॉट लगा लें। इसके बाद ब्लैक कलर ले लें। ब्लैक कलर से लेफ्ट हैंड के मिडल फिंगर में इस जगह पे जॉइंट से थोड़ा सा ऊपर सेंटर में आप ब्लैक कलर लगा लें, और साथ में मिडल फिंगर में ही सामने की तरफ इंडेक्स फिंगर की तरफ ये दो ब्लैक डॉट लगा लें। ऐसा ये दोनों ब्लैक डॉट जो आप दोनों हाथ के मिडल फिंगर में कर लीजिए, तो एक ये रेड डॉट है, दूसरा ये ब्लैक डॉट है, और ये दो ब्लैक डॉट्स जो है वो आप दोनों उंगलियों में लगाएंगे।
जी। हम्म।
इससे जो भी राइट साइडेड या लेफ्ट साइडेड हेडेक है वो ठीक हो जाता है।
हम्म, हम्म। इनका ब्लड प्रेशर भी हाई रहता है, कह रही हैं।
हाई बीपी के लिए तो बेस्ट है कि आप अपने लेफ्ट थंब पे यहाँ पर डार्क ब्लू कलर से एक सर्कल बना लें, इसको रेगुलर बना करके रखा करें, तो इससे आपका जो हाई बीपी है वो ठीक रहता है।
और इनकी बेटी के फेस पे पिंपल्स हैं, 14 साल की हैं। कई बार हार्मोनल चेंजेस की वजह से भी आई बिलीव ऐसा हो जाता है।
देखिए, जो पिंपल्स के पॉइंट हैं वो आप मिडल फिंगर में, ये यहाँ पर दोनों हाथ के मिडल फिंगर में इस तरीके से लगा लें तो पिंपल्स आपके ठीक हो जाते हैं। इसके साथ में जैसे इन्होंने इनकी बेटी को आईसाइट वीक भी बताया था, तो जिनकी भी आईसाइट वीक हो उनके लिए आपको दोनों इंडेक्स फिंगर में ट्रीटमेंट करना है।
जी।
तो जैसे पहले लेफ्ट में मैं बता दे रहा हूँ, ये जो जॉइंट है, जॉइंट से सेंटर से मिडल फिंगर की तरफ एक लाइट ब्लू कलर से डॉट लगा दें। इसके बाद ऑरेंज कलर ले लें।
हम्म।
ऑरेंज कलर से ये ऊपर वाले जॉइंट पे सेंटर में एक ऑरेंज डॉट लगा दें।
हम्म।
फिर सामने की तरफ एक ऑरेंज डॉट यहाँ लगा दें और फिर येलो कलर से ठीक सेंट्रल लाइन पर यहाँ नीचे इस तरीके से येलो कलर लगा दें। ऐसा दोनों हाथों में करना है।
जी।
सामने की तरफ ये येलो, ऑरेंज, पीछे सेंटर में ऑरेंज और सेंटर से थोड़ा सा मिडिल फिंगर की तरफ लाइट ब्लू।
हम्म। ओके।
ऐसा आप दोनों इंडेक्स फिंगर में जब आप करेंगे तो धीरे धीरे आपकी आईसाइट जो है ठीक हो जाती है। इसके साथ आपको जो आई ऑर्बिट है, जैसा मैं हमेशा बताता हूँ, इस पर ज़रूर रेगुलर प्रेशर दें तो आंखें ठीक रहती हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। ओके। ओके, अभी मीरा हमसे बात करेंगे। जी मीरा बताइए। हेलो। हेलो मीरा।
हेलो। हाँ जी, नमस्कार।
नमस्कार मीरा, बताइए क्या सवाल है आपका?
जी, मेरा ये सवाल है, देखिए मैं तो सर का काफ़ी उपाय करती हूँ, मुझे फ़ायदा भी काफ़ी होता है, लेकिन फ़िलहाल जब जब मौसम चेंज होता है तब तब मेरा तबीयत ज़्यादा ख़राब हो जाता है।
जी। हम्म, हम्म।
यानी कि देखिए आँखों में जलन और मैं लेफ्ट साइड के आँखों के ऊपर काफ़ी हेडेक की तरह तेज़ दर्द होता है और उसको मतलब मैं दवा ववा वगैरह देती हूँ तो ठीक हो जाता है, लेकिन वो दर्द बर्दाश्त से बाहर होता है और वह फिर मुझे आँखों में जलन काफ़ी रहता है, पूरे शरीर में दर्द।
हम्म, हम्म। ओके। ओके।
ये जब जब मौसम चेंज।
ओके, आंखों में कंटिन्यूअसली इनके जलन रहती है और दर्द रहता है, तो this can be a symptom of weak eyesight, तो क्या कर सकती हैं इस केस में?
नहीं, इनको जो है वो प्रॉब्लम सीजन चेंज पे है, तो जिनको भी कोई भी प्रॉब्लम सीजन चेंज पे होता है, चाहे आंखों में जलन हो रही हो या ईचिंग होने लगती है या कुछ लोगों को अस्थमा हो जाता है, ब्रीदिंग ट्रबल्स है, तो ऐसे में आप ब्लैक कलर ले लें और ब्लैक कलर में मिडल फिंगर पे एक डॉट यहाँ लगा लीजिए, एक डॉट इस जगह पर और एक यहाँ पर।
जी, जी। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
ये दोनों मिडल फिंगर पे आप करेंगे, वन टू थ्री, ये ब्लैक डॉट्स लगा लीजिए। इसके साथ आप थंब पर ये दो ब्लैक डॉट, ऐसा दोनों हाथ में अगर आप करते रहेंगे रेगुलर, तो जैसे सीजन चेंज के टाइम पे आप करेंगे तो उस वक्त तो आराम आएगा ही, लेकिन अगर आप इसको रेगुलर दो चार महीने कर लेंगे तो कभी भी सीजन चेंज होगा तो फिर आप सेफ रहेंगे।
जी। हम्म, हम्म। ओके, अभी एक छोटे से ब्रेक का वक्त हो गया डॉक्टर अजय, लेकिन उसके बाद हम बात करेंगे कि क्या सिम्टम्स हो सकते हैं जिससे पता चलता है कि आईसाइट हमारी ठीक नहीं है या फिर कमजोर हो रही है। आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए कॉल फॉर केयर।
अगर आपकी नज़र कमज़ोर होने के सिम्टम्स के बारे में बात की जाए तो आंखों का जल्दी थक जाना, कुछ भी काम करते वक्त थोड़ी-थोड़ी देर में आंखों के आगे अंधेरा छा जाना यानी कि ब्लर आई विजन होना, या फिर अगर आप तेज़ रोशनी में देखते हैं तो भी आंखों के आगे अंधेरा छा जाना, या फिर आंखों में जलन रहना, दर्द रहना, या फिर आंखों के अ, सिर के जो टेंशन पॉइंट्स होते हैं उनमें रोज़ाना दर्द रहना भी सिम्टम्स हो सकते हैं नज़र कमज़ोर होने के। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं इसके बारे में डॉक्टर अजय के साथ बात करेंगे, लेकिन उससे पहले स्वाति हमारे साथ हैं जिन्होंने आगरा से हमें कॉल किया है। जी स्वाति बताइए।
Hello.
Hello,
Hello ma'am, good afternoon.
a very good afternoon Swati, बताइए।
मैम मेरे दो क्वेश्चन हैं।
हम्म।
मैम एक तो मेरे बाल
सबसे पहले स्वाति आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने टीवी सेट का वॉल्यूम प्लीज स्लो कीजिए, उसके बाद बताइए क्या पूछना चाहती हैं।
नहीं हो रहे।
जी स्वाति बताइए।
मैम वाइट हेयर्स की प्रॉब्लम है, मेरी ट्वेंटी फाइव एज है, वो ठीक नहीं हो रहे हैं, मैंने हाइट के पॉइंट भी लगा लिए हैं और।
हम्म। ओके, ग्रे हेयर्स हैं इनके, क्या कर सकती हैं इसके लिए?
जो हाइट वाले पॉइंट आपको बताएं, अगर आप वो लगा रहे हैं तो इतनी जल्दी एक्सपेक्टेशन नहीं होनी चाहिए कि आपके ग्रेइंग हेयर बंद हो जाए या फिर से काले बाल आ जाएं।
जी।
आपको कम से कम छः महीने टाइम देना पड़ेगा।
हम्म।
तो छः महीने के बाद अगर आपको फिर भी नहीं हो तो बताइए, वरना आप जो हाइट वाले पॉइंट है वो करते रहेंगे, ठीक हो जाएगा।
हम्म। ओके, हाइट वाले पॉइंट लगातार लगाने होंगे और कम से कम छह महीने तक इन्हें फॉलो करना होगा। उसके बाद हमें कॉल बैक करके फीडबैक दीजिएगा कि आपको इससे फर्क पड़ रहा है या नहीं। अभी हमसे दिव्या बात करेंगी। जी दिव्या बताइए। हेलो दिव्या, आपसे रिक्वेस्ट है अपने टेलीविजन का वॉल्यूम प्लीज स्लो कीजिए, उसके बाद बताइए क्या पूछेंगी।
हेलो। अच्छा नमस्ते मैम।
नमस्ते, बताइए।
मैम मेरे फादर है फिफ्टी टू इयर्स के।
जी।
उनको आउट ऑफ स्टेशन जाने में ना घबराहट होती है, उलझन होने लगती है, तो इसके लिए कोई प्रेशर पॉइंट्स हो तो बता दीजिए।
हम्म। ओके, आउट ऑफ स्टेशन जाने में घबराहट रहती है। वैसे it can be a strange मतलब बीमारी हो सकती है कि सिर्फ बाहर जाने से उनको प्रॉब्लम रहती है, घबराहट होती है। क्या कर सकते हैं इस केस में?
ये ब- बाहर निकलने का ही डर है, ये फोबिया है।
जी।
तो इसमें बेस्ट वे है कि आप पिंक कलर ले लें और जिस किसी को भी ऐसी दिक्कत होती है तो लेफ्ट हैंड के स्मॉल फिंगर में ऊपर वाले जॉइंट पे इस तरीके से दो डॉट लगा लें। ये जॉइंट पे पीछे की तरफ है, दो पिंक कलर के डॉट अगर आप लगा करके रखेंगे तो कहीं भी आपको जाने आने में कभी कोई तकलीफ नहीं महसूस होगी।
ओके, दो simple dots can be a solution.
ji.
अभी बात करते हैं, मनी ने हमें कॉल किया है दिल्ली से। जी मनी बताइए। Hello, hello Mani.
Hello hi good afternoon.
Hi, a very good afternoon Mani, बताइए क्या पूछेंगी?
मुझे डॉक्टर साहब से पूछना है कि मेरे को ओवरीज में सिस्ट के लिए पॉइंट पूछना है एंड उसके साथ साथ फैट्स भी बहुत ज़्यादा है एंड वो जो जो भी पीरियड्स रिलेटेड प्रॉब्लम होती है वो भी होती है एंड पिंपल्स भी बहुत ज़्यादा होता है।
हम्म। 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 ओके, चार समस्याएं हैं इनकी, क्या कर सकती हैं इसके लिए? सबसे पहले जानना चाहती हैं ओवरीज में सिस्ट के लिए क्या कर सकती हैं?
आपको जैसे ओवरीज में सिस्ट है उसके लिए जिस दोनों ओवरीज में सिस्ट हो तो दोनों स्मॉल फिंगर पे ट्रीटमेंट जो बताऊंगा करना है, और जिस तरफ हो उस तरफ भी आप कर सकते हैं सिंपली।
हम्म।
तो एक तो लाइट ब्लू कलर लेकर के स्मॉल फिंगर में बीच वाले जॉइंट पे करना है। जैसे मैं लेफ़्ट में बता रहा हूँ तो लेफ़्ट ओवरी में अगर सिस्ट है तो इस तरीके से करेंगे।
हम्म।
लाइट ब्लू कलर ये बाहर के कॉर्नर की तरफ़। इसके बाद ऑरेंज कलर ले लें और ऑरेंज कलर से पीछे की तरफ़ ये दो ऑरेंज डॉट लगा दें इस तरीके से। फिर आपको येलो कलर लेना है और येलो कलर से अंदर की तरफ़ यहाँ पर कॉर्नर पे एक येलो डॉट लगा लें। तो ये लाइट ब्लू, ये येलो और दो पीछे ऑरेंज डॉट। तो ये अगर आप लगातार करते हैं तो आप ये देखेंगे कि धीरे धीरे दो तीन महीने के बाद आप फिर से अल्ट्रासाउंड कराएँगे तो आप देखेंगे कि ओवरीज अगर मल्टीपल है तो वो धीरे धीरे घट रही होगी और एक दो होगी तो वो ख़त्म हो जाती है।
जी। ओके, और जो पीरियड्स इरेगुलर हैं वो भी इसी से रिलेटेड है?
वो सब इसी से ठीक हो, जो पिंपल्स की प्रॉब्लम है वो भी इसी से ठीक हो जाएगी।
जी। ओके, अभी हमसे सुनील बात करेंगे। जी सुनील बताइए। हेलो,
नमस्कार नमस्कार जी।
नमस्कार सुनील, बताइए क्या सवाल है आपका?
मैडम मेरी आँखों में जो है ना आरपी का केस है फ्रॉम चाइल्डहुड रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा।
जी। ओके, क्या कर सकते हैं इस केस में?
देखिए, रेटिना पिगमेंटोसा की प्रॉब्लम है तो रेटिना पिगमेंटोसा के लिए आप बेस्ट है कि आप दोनों आँखों में है तो आप दोनों इंडेक्स फिंगर में करेंगे ट्रीटमेंट, जो भी बता रहा हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म।
इसके लिए इंडेक्स फिंगर में सामने की तरफ़ बीच वाले जॉइंट पे सेंटर से थोड़ा सा हट करके एक लाइट ब्लू कलर लगा लीजिए। फिर ऑरेंज कलर से ये ऊपर वाले जॉइंट पे ठीक सेंटर में आप ऑरेंज डॉट लगा लीजिए। फिर येलो कलर ले लीजिए। येलो कलर से आपको ठीक सेंटर पे यहाँ पर इस जॉइंट से ऊपर होगा ये, यहाँ एक येलो डॉट लगा लीजिए। अगेन ऑरेंज कलर, और वो आपको ये सेंटर लाइन से हट करके बाहर की तरफ़ यहाँ पर, तो ये सेंटर में येलो ऑरेंज, सामने की तरफ़ मिडल जॉइंट में ये यहाँ पर लाइट ब्लू है और सेंटर में यहाँ पर एक ऑरेंज डॉट है। ये जिसको भी रेटिना पिगमेंटोसा हो वो अपने दोनों इंडेक्स फिंगर में अगर इसको लगातार लगाते हैं तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे ठीक होगा।
हम्म, हम्म।
It will take time, ये छः सात महीने आठ महीने लगेंगे, उसके बाद आपको रिजल्ट आना शुरू होगा।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो इसमें बहुत हड़बड़ाना नहीं है, लेकिन इससे रिजल्ट आपको हंड्रेड परसेंट मिलता है।
ओके, यानी डिपेंड अपॉन दी आई की अगर लेफ्ट आई में इस तरह का प्रॉब्लम है तो लेफ्ट हैंड के इंडेक्स फिंगर में लगेगा और अगर राइट I की तो राइट हैंड के इंडेक्स फिंगर में।
बिल्कुल बिल्कुल राइट में लगाना है जी।
इसका ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। अभी एक और कॉलर हमसे बात करेंगे। हेलो, जी सरिता बताइए।
हाँ हेलो।
जी सरिता बताइए।
हाँ मेरी लड़की ग्यारह साल की है उसको बेड वेटिंग की समस्या है और पीरियड भी शुरू हो गए हैं अभी।
हम्म। हम्म। हम्म, इलेवन ईयर्स छोटी एज है मुझे लगता है, पीरियड शुरू हो गए हैं, साथ साथ बेड वेटिंग की भी समस्या है, क्या कर सकती हैं?
बेड वेटिंग है तो किसी को भी बेड वेटिंग हो, आप राइट हैंड में ट्रीटमेंट देना है और ये उंगलियाँ दो दो अलग कर लीजिए। इसके बाद सेंटर में यहाँ पर इस तरीके से ब्लैक कर लीजिए। अगर मान लीजिए कि आप यहाँ पे ब्लैक लगाते हैं, उसके बाद भी ऐसा हफ्ते भर में आपको रिस्पॉन्स नहीं दिखाई पड़ता है, तो ठीक इसके पीछे भी आप ब्लैक कलर से सर्कल बना दीजिएगा। तो सिर्फ सामने और पीछे आप ये दोनों शुरुआत में भी दोनों कर सकते हैं आप, या आप लगातार करेंगे तो देखेंगे कि वो किडनी और यूरिनरी ब्लैडर थोड़ा स्ट्रांग हो जाएगा और ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी।
हम्म, हम्म। जी। ओके, अभी हमसे सुनीता बात करेंगी। जी सुनीता बताइए।
Yes sir good morning
Hello, a very good afternoon Sunita.
ma'am good afternoon congratulation to you
Hmm. Oh thank you so much for what?
sir good morning
Good morning
Good morning, बताइए।
thank you आपके मैंने पहले भी किया था कॉल लेकिन बहुत टाइम बाद लगा।
हम्म। ओके चलिए जी, हमारा सौभाग्य है हम आप लोगों से बात करते हैं, बताइए।
आपके मैंने आपके मैंने वो दो चीज़ें यूज़ भी की है।
जी।
उसके मतलब एक लूज़ मोशन की, वो भी बहुत बेस्ट रही है।
हम्म। ओके जी।
और दूसरा अब मेरे को फाइब्रॉइड्स के बारे में पूछना था, यूट्रस में है।
ओके, आपके सवाल का जवाब जरूर देंगे, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा और इंतजार करना होगा बिकॉज हमारे शो पर वक्त हो गया एक छोटा सा ब्रेक लेने का। कहीं मत जाइए, देखते रहिए प्रज्ञा, जो आपको मिलाए बेहतर आपसे। नजर उठाई तो दुआ बन गई, नजर झुकाई तो हया बन गई, तिरछी की तो अदा बन गई और जो हटाई तो सजा बन गई। और जो ये नज़रों का खेल है, आप देख सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है हमारी ज़िंदगी में। तो it's our responsibility to take care of our eyesight. अपनी नज़रों को हमेशा तीखा करने की कोशिश कीजिए। अगर कभी वीक भी हो रही हैं तो कुछ ऐसे उपाय कीजिए या कुछ ऐसे प्रेशर पॉइंट्स पे अपनी बॉडी पर इस्तेमाल कीजिए जिससे आपकी नज़रें हमेशा शार्प रहें, तीखी रहें। ब्रेक में जाने से पहले सुनीता ने हमसे सवाल किया था कि उन्हें यूट्राइन फाइब्रॉइड की प्रॉब्लम है, क्या कर सकती हैं इसके लिए?
जी। सुनीता जी, आप राइट थंब पे आपको ट्रीटमेंट करना है, ऊपर वाले जॉइंट पर, कॉर्नर में लाइट ब्लू। इसके बाद डार्क ब्लू लगाना है आपको इसी लाइट ब्लू के साथ यहाँ पे। फिर येलो कलर जो अंदर की तरफ कॉर्नर में होगा यहाँ पर, और फिर पीछे दो ऑरेंज डॉट दोनों कॉर्नर्स पे।
इस तरीके से दो ऑरेंज डॉट यहाँ पे आप लगा लेंगे। तो ये दो ऑरेंज, ये एक येलो डॉट, ये लाइट ब्लू और डार्क ब्लू, इस तरीके से अगर आप इसको करेंगे तो थोड़ा समय लगेगा। हर तीन महीने पे, चार महीने पे आप एक बार अल्ट्रासाउंड करा सकते हैं और आप देखेंगे कि धीरे धीरे जो साइज़ ऑफ द फाइब्रॉइड है वो रिड्यूस होता जाएगा और एक दिन ख़त्म हो जाएगा।
हम्म। ओके, एसएमएस लेते हैं अपने शो पर। सबसे पहले रुचिका का हमारे पास एसएमएस है, थर्टी फाइव ईयर्स इनकी एज है, वजन है इनका सिक्सटी फोर केजीज और ये जानना चाहते हैं कि पेट पर से यानी कि स्टमक पर से फैट को कम करने के लिए क्या कर सकती हैं?
जी। देखिए, वज़न के लिए रेड कलर से आप पैर में जो एक ये उंगली होती है, छोटी उंगली के साथ वाली उंगली है, इस पे आप रेड कलर लगा करके रखें। तो रेगुलर आप इस पर रेड कलर भी लगा करके रख सकते हैं, साथ में मेथी की स्ट्रिप इस पर लपेट करके रख सकते हैं और हर एक दो घंटे पे एक बार प्रेशर आप देंगे तो धीरे धीरे जो एब्डोमेन का फैट है या बॉडी में कहीं भी फैट बढ़ा हुआ होगा तो वो बैलेंस हो जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। ओके, एक और एसएमएस हमारे पास है, हिमानी ने भेजा है, इनकी उम्र है चौबीस साल, इन्हें माइग्रेन रहता है और गैस की प्रॉब्लम रहती है, क्या कर सकती हैं इसके लिए?
देखिए, माइग्रेन के लिए जैसे पहले मैंने बताया कि आप इंडेक्स फिंगर में यहाँ पे रेड डॉट लगा लें और फिर ये राइट इंडेक्स फिंगर में है, लेफ्ट में मिडिल फिंगर में यहाँ ब्लैक डॉट और फिर सामने की तरफ दो ब्लैक डॉट मिडिल फिंगर में। तो ये दो ब्लैक डॉट आप दोनों उंगलियों में लगाएंगे मिडिल फिंगर में और ये एक ही एक हाथ में लगना है। इसको आप लगाएंगे तो देखेंगे माइग्रेन खत्म हो जाएगा।
हम्म, और संजय का एसएमएस है कि हेडेक प्रॉब्लम है इन्हें, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं?
हेडेक के लिए आप जनरली जो हेडेक रहता है लोगों को, उसके लिए लेफ्ट हैंड के मिडिल फिंगर में ऊपर वाले जॉइंट पे आपको ट्रीटमेंट करना है। वॉयलेट कलर से आप सेंटर से इंडेक्स फिंगर की तरफ एक वॉयलेट कलर लगा लें। इसके बाद लाइट ब्लू ले लें और यहाँ ये लाइट ब्लू लगा लें और ठीक जॉइंट के पीछे की तरफ दो पिंक डॉट लगाने हैं, वो भी सेंटर पॉइंट छोड़ करके आप इस तरीके से लगाएंगे यहाँ पर। तो कैसा भी आपको हेडेक हो, किसी को भी हो, जो बार बार हो जाता हो, अगर आप ये लगाते रहेंगे तो आपको आराम रहेगा।
हम्म। महेंद्र का एसएमएस है, इन्हें पाइल्स की प्रॉब्लम है, इससे बाहर निकलने के लिए क्या कर सकते हैं? इनकी एज है ट्वेंटी सेवन ईयर्स।
देखिए, पाइल्स जिसको भी हो तो एक दो तरीके का पाइल्स, एक ड्राई और एक ब्लीडिंग पाइल्स होता है। तो जैसा कि इसमें लिखा नहीं है इन्होंने, तो आपको ये करना चाहिए कि डार्क ब्लू कलर से आप राइट हैंड के स्मॉल फिंगर पे पीछे की तरफ एक सेंट्रली एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए।
हम्म, हम्म।
इस तरीके से। तो कैसी भी पाइल्स होगी वो ठीक हो जाती है। इसके साथ साथ आप अपने लेफ्ट थंब के ऊपर वाले जॉइंट पे भी सेम डार्क ब्लू कलर से कलर कर सकते हैं, इस तरीके से चारों तरफ। साथ में आप चाहें तो मेथी की स्ट्रिप बांध करके इस पर प्रेशर भी देंगे तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे पाइल्स की समस्या खत्म हो जाती है।
ओके डॉक्टर अजय, आप यहाँ पर आए, आपने सभी एसएमएस के जवाब दिए और हमारे कॉलर्स के सवालों के जवाब दिए, इसके लिए आपका शुक्रिया।
थैंक यू, नमस्कार दर्शकों।
तो आज हमने बात की कि अगर आपकी आईसाइट वीक है या फिर अगर अपनी नॉर्मल आईसाइट को आप शार्प करना चाहते हैं तो आप किस तरह से कौन से प्रेशर पॉइंट्स के जरिए ऐसा कर सकते हैं। कल अपने शो पर बात करेंगे कि अगर आपकी बॉडी में सिस्ट की समस्या है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आयुर्वेद में इसका क्या सॉल्यूशन है। आज के लिए हमें इजाजत दीजिए। आप सब यूं ही हमेशा हंसते मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए और देखते रहिए प्रज्ञा, जो आपको मिला है बेहतर आपसे।